Hello hi everyone, Rinku kitchen में आप सभी का स्वागत है। आज मैं मटर के दाल की रेसिपी शेयर करूंगी, तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने अदरक, लहसुन और मिर्च को क्रश करके ले लिया है, हल्दी पाउडर ले लिया है, नमक स्वाद के अनुसार, गोलकी पाउडर, जीरा पाउडर और मिर्च पाउडर। अब एक पैन ले लेंगे और पैन में ये मटर को ऐड कर देंगे और फिर उसमें पानी भी डाल देंगे। इसके बाद इसमें अदरक, लहसुन और मिर्च का पेस्ट को डालेंगे, हल्दी पाउडर, नमक स्वाद के अनुसार, गोलकी, जीरा और मिर्च पाउडर, ये सभी चीज़ों को डाल देंगे और फिर इसे ढक करके पाँच से दस मिनट के लिए छोड़ देंगे। तो देखिए मटर हमारा अच्छे से उबल चुका है। अब हम इसे मैसर के सहारे अच्छे से मैश करेंगे ताकि सारे मटर हमारे अच्छे से मैश हो जाएं। और फिर इसमें हम गर्म पानी डालेंगे और फिर उसे भी अच्छे से मिक्स करेंगे। दाल की कंसिस्टेंसी बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं रखना है और बहुत ज़्यादा रनी भी नहीं रखना है, बस इतना ही पानी ऐड करें। पानी ऐड करने के बाद दाल को इसी तरह से दो तीन उबाल आने तक ज़रूर पकाएं और फिर हम इसमें अब तड़का लगाने की तैयारी शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने एक तड़का पैन ले लिया है और अब इसमें हम सरसों का तेल डालेंगे। इसके बाद इसमें हींग, जीरा और दो सूखे लाल मिर्च को ऐड करेंगे। तो देखिए हमारा तड़का तैयार हो चुका है। अब हम इसे दाल में ऐड करेंगे। जैसे ही दाल में तड़का लगाएं उसे थोड़ी देर के लिए ढक करके ज़रूर छोड़ दें ताकि हींग और सभी का फ्लेवर दाल में अच्छे से मिक्स हो जाए। तो देखिए हमारा मटर का दाल बन करके तैयार हो चुका है। चलिए इसे सर्व कर लेते हैं। मैंने तो इसे लंच में एंजॉय किया। आप ये हरे मटर की दाल एक बार ज़रूर ट्राई करना। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करना। अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली को शेयर ज़रूर करना। बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट।